हाँ जी, welcome back guys. Sales course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about Brahmastra of sales. Guys, बहुत सारे लोग इन चीजों की बात नहीं करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग डीपली समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर किस तरीके से आप लोग क्रॉस सेल, अपसेल और डाउन सेल को यूज कर सकते हैं कस्टमर एलटीवी बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ अपने रेवेन्यू को इंक्रीज करने के लिए। और इससे क्या होगा कि आपकी जो सीपीएल है वो भी डाउन होगी और आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो ह्यूमन रिसोर्स है उसका आप ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन जो है वो कर पाएंगे। तो आज सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे कि क्रॉस सेल का मतलब क्या होता है, अपसेल का मतलब क्या होता है और डाउन सेलिंग का क्या मतलब होता है। बहुत सारे लोग यही नहीं समझ पाते हैं कि सर डाउन सेलिंग से भी क्या रेवेन्यू इंक्रीज हो सकता है। एब्सोल्युटली डाउन सेलिंग से भी रेवेन्यू जो है वो इंक्रीज होता है। फाइन। एंड एक और कंफ्यूजन जो मैं स्टार्टिंग में ही आप लोगों का दूर कर देना चाहता हूं, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि अप सेलिंग या क्रॉस सेलिंग उसी वक्त होती है जब कोई पर्सन कुछ खरीद रहा हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपके पास आता हूं इस पेन को खरीदने, तो उसी मोमेंट ऑफ टाइम के ऊपर आप अपसेल करेंगे या क्रॉस सेल करेंगे, ऐसा नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग सीआरएम्स के अंदर डेटा की एनालिसिस करते हैं, बहुत सारे सेगमेंटेशन लगाते हैं और वहां से जो कंज्यूमर का बिहेवियर है, यूजर का बिहेवियर है, उसके पैटर्न्स हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं और उसके बेसिस पर बाद में हम लोग क्रॉस सेलिंग या अप सेलिंग की Strategies जो है वो बनाते हैं। तो अगर आपको लगता है कि क्रॉस सेलिंग और अप सेलिंग केवल उसी मोमेंट ऑफ टाइम पे होती है जब कोई पर्सन किसी चीज को खरीद रहा है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपके पास सीआरएम में बहुत सारी डेटा है और आप उसमें पैटर्न्स को ढूंढ सकते हैं, उसमें सेगमेंटेशन को कर सकते हैं, तो ये सही समय है, सेगमेंटेशन करें और उनको कुछ क्रॉस सेल या अपसेल तो मुश्किल है, बट क्रॉस सेल आप वहां पर कर सकते हैं, राइट। सो सबसे पहले बेसिकली समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्रॉस सेलिंग का मतलब क्या है। देखिए फॉर एग्जांपल आप किसी स्टोर के अंदर जाते हैं, वहां पर लैपटॉप खरीदने, और उस लैपटॉप की कीमत है, मैं मान के चलता हूं बीस हजार रुपए उस लैपटॉप की कीमत है। अब क्या होता है कि आप स्टोर से लैपटॉप खरीद लेते हैं, उसके बाद आप देखते हैं कि वहां पर एक लैपटॉप का जो बैग है ना वो भी दिख रहा है आपको। लैपटॉप बैग की जो कीमत है वो है चार हजार रुपए। तो आप क्या कर रहे हैं, आपने लैपटॉप जो एक्चुअली आपको खरीदना था बीस हजार रुपए का लैपटॉप आपने खरीदा और साथ ही साथ एक क्रॉस सेल भी आपने कर ली, which is basically laptop bag. बिल्कुल उसी तरीके जैसे आप मोबाइल खरीदते हैं और मोबाइल के साथ साथ आप मोबाइल का कवर भी खरीद लेते हैं, this is basically cross selling. तो इससे क्या होगा, इससे एक्चुअली जो रेवेन्यू बीस हजार का ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी को होने वाला था, वो जो रेवेन्यू है वो अब चौबीस हजार का हो जाएगा। बट क्या ये हवा में हो जाएगा, आपके सोचने से क्रॉस सेलिंग हो जाएगी? नहीं, आपको ऐसे प्रोसेसेस, ऐसे ऑफर्स, ऐसी चीजें आपको बनानी पड़ेंगी जिनकी मदद से जो है वो क्रॉस सेलिंग हो। प्रॉपरली आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि एग्जैक्टली इस प्रोडक्ट के साथ किस प्रोडक्ट्स को क्रॉस सेल किया जा सकता है या इस पर्टिकुलर सर्विस के साथ किस टाइप की सर्विसेज को क्रॉस सेल किया जा सकता है, right. So this is basically cross selling. Up selling का मतलब क्या होता है कि आपने देखा कि कोई एक लैपटॉप है जिसकी कॉन्फ़िगरेशन एट जीबी रैम है, one twenty eight G B S S D है, राइट। और दूसरा जो आपका लैपटॉप है जिसकी configuration eight sixteen G B RAM है और टू फिफ्टी सिक्स जी बी या पाँच सौ बारह जी बी में मान लेता हूँ यहाँ पर पाँच सौ बारह जी बी जो है वो एस एस डी, इसकी कीमत है लेट से बाईस हजार रुपए, मैं केवल एग्जांपल ले रहा हूँ, और इसकी कीमत है छब्बीस हजार रुपए या अट्ठाईस हजार रुपए या तीस हजार भी अगर इसकी। तो आप क्या करोगे, आप स्टोर के अंदर आप सोचोगे कि नहीं भाई आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी है बाईस हजार रुपए में, केवल आठ हजार रुपए लगाकर ही ना हमें एक बेहतर कॉन्फ़िगरेशन जो है वो मिल सकती है। तो केवल हमें आठ हजार रुपए और ऐड करने और हमें उससे जो हम कॉन्फ़िगरेशन लेने जा रहे हैं उससे जस्ट डबल पावरफुल जो हम मशीन है वो ले सकते हैं, कॉन्फ़िगरेशन का लैपटॉप ले सकते हैं। तो आप आठ हजार रुपए खर्च कर दोगे तो एक्चुअली क्या हुआ कि जहां पर आप बाईस हजार रुपए खर्च करने जा रहे थे वहां पर आपने कितने खर्च कर दिए, तीस हजार रुपए, और उसके लिए आपको जो कॉन्फ़िगरेशन है उसमें भी कुछ जो है वो बेहतर चीजें मिली। ऐसा नहीं है कि उसी प्रोडक्ट के लिए आपने इतने खर्च कर दिए, राइट। सो कंपनीज क्या करती हैं, कंपनीज अपना ये जो बेस मॉडल है ना, ये बेस मॉडल और ये वाला जो मॉडल होता है इसमें प्राइसिंग का डिफरेंस ही ऐसा रखती हैं कि आपको लगे नहीं नहीं ये वाला बहुत जबरदस्त है, ये वाला वर्थ है। तो एक्चुअली उनको ये वाला प्रोडक्ट बेचना ही नहीं है, उनको बेचना यही वाला प्रोडक्ट है, बट इसकी प्राइसिंग और इसकी प्राइसिंग में वो गैप इस तरीके से सेटअप करते हैं ना कि आपको लगता है कि हम यहां पर ना तो बहुत ही अच्छी डील जो है वो क्रैक कर ले रहे हैं। प्रॉपरली ये रिसर्च करके ये सारी चीजें करी जाती है। अगर आपने अपने आसपास बहुत सारी डिफरेंट ब्रांड्स को ये करते हुए देखा है कि वो क्रॉस सेल कर रही हैं, अप सेल कर रही हैं जबरदस्त तरीके से, तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कौन से केसेस में आपने इस चीज को देखा है। फाइन, Downselling क्या होती है और आपको लगे कि सर Downselling में रेवेन्यू कैसे इंक्रीज हो सकता है। बाकी दोनों बातें तो समझ में आती हैं, अप सेलिंग में रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, क्रॉस सेलिंग में हो रहा है, Downselling में क्या होता है। देखिए Downselling का मतलब होता है फॉर एग्जाम्पल आप ये पेन खरीदने आए और इस पेन की कीमत है दस रुपए। अब आप बाहर जाने लगे स्टोर से, या आप जो है वो पेन नहीं लेना चाह रहे हैं क्योंकि आपको लग रहा है यार ये पेन तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मेरे को लेना भी था, काम का भी है, बट महंगा है थोड़ा सा, ये मैं नहीं ले सकता। तो उस पर्टिकुलर केस में आपको थोड़ा सा डाउन सेल करना पड़ता है as a sales person. Down sell का मतलब ये हुआ कि दस रुपए की जगह आप उनको एक दूसरा पेन जो है वो ऑफर कर सकते हैं जिसकी कीमत लेट से सेवन रुपीज है, सिक्स रुपीज है, राइट। सो अब क्या होगा कि सामने वाला पर्सन इसको ले लेगा, राइट, उसको ये जो है वो महंगा लग रहा है तो वो ये ले लेगा। बट अगर वो ये ना लेता तो क्या होता कि आपका जो रेवेन्यू है वो क्या हो जाता, बिल्कुल जीरो हो जाता अगर वो ये भी नहीं लेता। बट यहां पर आप क्या कर रहे हैं, डाउन सेल करते करते भी आपने यहां पर जो रेवेन्यू है वो कंपनी को दे दिया। तो this is basically called as down selling. But ये आइडेंटिफाई करना राइट मोमेंट पे कि कब आपको डाउन सेल करना है, ये इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि वो पर्सन दस रुपए का जो प्रोडक्ट है वो ले सकता, आप जबरदस्ती उसको जो है ना ये वाला प्रोडक्ट जो है वो दे रहे हैं, डाउन सेल जबरदस्ती कर रहे हैं। तो एक्चुअली आपको समझना पड़ेगा कि किस मोमेंट ऑफ टाइम के ऊपर आपको प्रॉपरली क्रॉस सेल करनी है, आपको अप सेल करनी है और आपको डाउन सेल करनी है। फाइन, नेक्स्ट आ जाते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल भी लिए हुए हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हमारी Google Ads की सर्विसेज जो है वो दस हज़ार रुपए की हैं, Facebook Ads की सर्विसेज जो है वो दस हज़ार रुपये की हैं, सोशल मीडिया का बंडल जो है हमारा वो दस पाँच हज़ार रुपये का है पर मंथ, इसमें हम लेट से टेन पोस्ट जो है वो बना कर देते हैं। मैं केवल एग्जाम्पल ले रहा हूँ, राइट। अब अगर कोई पर्सन Google Ads लेने आता है तो हम उससे क्या बोल सकते हैं कि अगर भैया आप Google Ads और Facebook Ads एक साथ लोगे ना तो मैं बीस हज़ार रुपये आपसे चार्ज नहीं करूंगा, बल्कि मैं एडिशनल आपको टेन परसेंट का या ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दे दूंगा। टेन परसेंट का डिस्काउंट दे दूंगा तो अट्ठारह हज़ार रुपये आपकी सर्विस हो जाएगी, ट्वेंटी परसेंट का दे दूंगा तो सोलह हज़ार रुपये। तो सोचेगा ठीक है भैया Google Ads तो करवा ही रहे हैं, साथ ही साथ Facebook Ads भी करवा लेते हैं, बीस परसेंट का डिस्काउंट हो रहा है। बट आपने यहाँ पर एक्चुअली क्या किया, दस हजार रुपए का जो रेवेन्यू आपके ऑर्गेनाइजेशन में आना था उसको आपने सोलह हजार कर दिया। मतलब अगर इसके परसेंटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो sixty percent on the top of this value आपने इंक्रीज कर दिया रेवेन्यू को। आप समझ रहे हैं? अगर ऐसा आप थोड़ा बहुत भी कर पा रहे हैं, दो चार पांच दस परसेंट भी कर पा रहे हैं, तो आप रेवेन्यू को कितने जबरदस्त तरीके से ऑर्गेनाइजेशन के लिए इंक्रीज कर पाएंगे आप सोच नहीं सकते, right. So this is one example of cross selling इस रेफरेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। अप सेलिंग की बात करते हैं कि आपने बोला कि भैया पांच हजार रुपए में हम दस पोस्ट बना कर देते हैं। अब हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि भाई पचहत्तर सौ रुपए में हम बीस पोस्ट बना कर दे देंगे। तो आपको भी लगेगा तीस दिन का मंथ होता है, तीस दिन में दस दिन में पोस्ट क्या होगी, बीस पोस्ट हो जाएंगी, चलो कोई बात नहीं, पच्चीस सौ रुपए और देने। This is basically upselling. यहां पर हम लोग क्या कर रहे थे, क्रॉस सेलिंग। तो अप सेलिंग और क्रॉस सेलिंग जबरदस्त तरीके से तभी काम करती हैं जब आप उसमें कुछ वैल्यू दिखाएंगे। वैल्यू इन टर्म्स ऑफ, ज्यादातर केसेस में ऐसा होता है कि value in terms of monetary जो बेनिफिट्स हैं वो ही होते हैं कि देखो फायदा दिख रहा है और हमें बेहतर जो चीजें हैं वो मिल रही हैं कम पैसे के अंदर। फाइन, यहाँ पर मैंने छोटा सा आपकी समझ के पॉइंट ऑफ व्यू से केवल लिखा हुआ है कि अगर आप पांच परसेंट भी क्रॉस सेल कर पाते हैं, पांच परसेंट भी अपसेल कर पाते हैं, पांच परसेंट भी डाउन सेल कर पाते हैं, ये बहुत ही छोटे नंबर्स हैं, इनसे कहीं ज्यादा अपसेलिंग, क्रॉस सेलिंग और Downselling हो सकती है। मैंने बहुत ही छोटे नंबर्स यहाँ पर मेंशन किए। फॉर एग्जाम्पल आपका एवरेज टिकट साइज पंद्रह हजार था, सौ कस्टमर्स आप करते हो, इनमें से आप पांच कस्टमर्स को क्रॉस सेल कर देते हो कोई चार हजार का प्रोडक्ट, तो पांच परसेंट सौ का कितना हो गया, पांच लोग हो गए, पांच लोगों को चार हजार का प्रोडक्ट बेच रहे हो तो यानी कि बीस हजार रुपए कि आप जो है वो क्रॉस सेल कर रहे हो। टोटल वैल्यू अगर मैं देखूं तो यहाँ पर पंद्रह लाख रुपए का बिजनेस कर रहे थे, अब जो बिजनेस हो गया ना वो पंद्रह लाख बीस हजार का हो गया। और ये मैंने नंबर बहुत छोटा रखा। बीस हजार रुपए में क्या होगा ना, एक पर्सन की जो आपकी सैलरी है ना, सेल्स पर्सन की, वो बेसिक सैलरी आपकी जो है वो निकल जाएगी। तो इस तरीके से आपको ना क्रॉस सेलिंग को और अप सेलिंग को और Downselling को जो है वो यूज करना है। ये क्या मदद करेंगे आपकी, आपकी जो कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू है उसको इंक्रीज करेंगे, सेल्स रेवेन्यू को बढ़ाएंगे और बेहतर ये काम करते हैं ऑफर्स के साथ। बट अगेन इसको आपको ना काफी स्ट्रैटेजिकली प्लेस करना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा, आपको ऐसी कस्टम सर्विसेज आपको बनानी पड़ेंगी जिनको आप क्रॉस सेल या अपसेल कर सकते हैं। सर्विसेज के केस में, प्रोडक्ट्स के केस में आपको ऐसे कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट्स को लाना पड़ेगा, इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आप क्रॉस सेल कर सकते हैं। मान लिया आपका प्राइमरी बिजनेस लैपटॉप का था, ठीक है, अगर आपका प्राइमरी बिजनेस लैपटॉप का था, या लेट्स से अगर आपका प्राइमरी बिजनेस इस टैबलेट का, आप टैबलेट सेल कर रहे हैं, आपको जबरदस्ती ना ये कवर आपको सेल करना पड़ेगा क्रॉस सेल के पॉइंट ऑफ व्यू से। इससे भी आप कुछ परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू जो है अपने ऑर्गेनाइजेशन में ला सकते हैं। तो अगर आप एक प्रोडक्ट रख कर बैठे रहेंगे तो आप क्रॉस सेल नहीं कर पाएंगे, एक प्रोडक्ट रख कर बैठे रहेंगे तो आप अप सेल नहीं कर पाएंगे। हाँ, सब्सक्रिप्शन बेस्ड सर्विसेज वगैरह जो होती है उनमें अप सेलिंग आसान होती है, जो सर्विसेज होती हैं उनमें अप सेलिंग आसान होती है, क्रॉस सेलिंग आसान होती है। बट जब प्रोडक्ट्स की हम बात करते हैं वहां पर इन्वेंट्री वगैरह की समझ, प्रोडक्ट्स की समझ, वो भी बहुत मायने रखती है। बाकी के जो खर्चे हैं, कैलकुलेशंस है, वो भी मायने रखती है। But ultimately this is the Brahmastra to increase the sales in an organisation, जिसकी बात बहुत सारे लोग नहीं करते। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आएगा और जो मैंने बताया वो आप कमेंट में करेंगे, जिससे मुझे पता लगे कि आप लोग भी इंटरेस्ट लेते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then गुड बाय।